नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम मैथ्स के 25 क्वेश्चंस की बात करने वाले हैं। जिस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में CGL हो, CHSL हो, 2021 के एग्जाम, उसमें जिस तरह के प्रश्न, जिस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन आएंगे वैसे ही क्वेश्चंस होंगे। सारे क्वेश्चन जो एसएससी ने रिसेंट एग्जाम्स में पूछे हैं, like CGL mains, CGL pre, उन्हीं में से होंगे। और इनका वेटेज मैं वैसा ही रखूँगा जिस आधार पे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे। लाइक परसेंटेज का एक प्रश्न आता है, मैं आपको थोड़ा सा वो आइडिया दे देता हूँ, फिर 25 प्रश्न करवाऊंगा, PDF आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। और ये सीरीज जो होगी इसमें एक्सपेक्टेड पेपर में, इससे आपको इतना ज़्यादा फायदा होगा। जैसे कि आपने देखा होगा पिछले साल मैंने CHSL के लिए एक्सपेक्टेड सीरीज़ करवाई थी, CHSL के 2020 वाले एग्जाम के लिए, और आपने अगर देखा हो तो CGL mains में उसी से क्वेश्चंस आए थे, उसी सीरीज से। CHSL में भी उसी टाइप के क्वेश्चंस आए थे। तो जो लोग पहले से जुड़े हैं उनको पता होगा। और चैनल पे नए होना सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर लेना। टेलीग्राम पे ही PDF मिलेगा तो Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना। देखो अगर वेटेज की बात करें तो थोड़ी सी वेटेज बता दे रहा हूँ कि परसेंटेज से, प्रतिशत से आपके एग्जाम में एक प्रश्न आता है, ठीक है, एक से दो होता है, लेकिन एक मैं मान के चल रहा हूँ मिनिमम, परसेंटेज से एक प्रश्न होता है। अगर मैं बात करूँ ज्योमेट्री से, तो ज्योमेट्री से सबसे ज़्यादा पाँच प्रश्न आते हैं, पाँच भी होता है, कभी कभी छः हो जाता है, नहीं तो ऐसा मान के चलो चार से छः प्रश्न ज्योमेट्री से आते हैं। ट्रिगो के तीन प्रश्न, दो प्रश्न, यानी तीन मान लो एवरेज, ट्रिगो के तीन प्रश्न आते हैं आपके एग्जाम में। अगर मैं बात करूँ प्रॉफिट एंड लॉस की, तो इससे भी ठीक ठाक प्रश्न आ जाते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस यानी लाभ और हानि से दो प्रश्न आ जाते हैं। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो CGL के लिए है वो है आपका DI। DI आपको पता होगा, DI से पहले पाँच प्रश्न आते थे, अब चार प्रश्न आने लगे हैं और टॉपिक्स को वेटेज देने के लिए, ठीक है। अगर मैं बात करूँ नंबर सिस्टम से, तो एक से दो प्रश्न आते हैं, लेकिन दो एवरेज आप देखने को मिल जाएगा संख्या पद्धति से, ठीक है। बहुत आसान आसान से प्रश्न होते हैं, अभी मैं करवाऊंगा और ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। एवरेज से एक प्रश्न आता है, एवरेज से ज़्यादा प्रश्न इस वजह से नहीं आते क्योंकि एवरेज जो है DI में कवर हो जाता है, तो एवरेज अलग से, इस परसेंटेज भी, परसेंटेज के क्वेश्चन अलग से इस वजह से ज़्यादा नहीं पूछते क्योंकि DI में वो सारी चीज़ें कवर्ड होती हैं, ठीक है। अगर एवरेज की बात करें, ऐसे अगर टाइम एंड वर्क की बात करें तो कभी कभी पहले दो पूछ लेता था, अभी एक, तो एवरेज अगर हम बात करें तो टाइम एंड वर्क से एक प्रश्न आपका आता है, यानी कार्य और समय से। इसमें वर्क एंड वेजेस डाल देते हैं तो दो प्रश्न हो जाते हैं, ठीक है। अलजेब्रा से भी ठीक ठाक प्रश्न आते हैं, अलजेब्रा भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो स्टार बैच में अभी नहीं करवाया, किसी कारणवश नहीं आ पा रही है स्टार बैच की क्लासेस। बाकी आपने ज्योमेट्री मेंसुरेशन उधर डिटेल में पढ़ ही लिया। सिंप्लीफिकेशन से अगर मैं बात करूँ तो सिंप्लीफिकेशन से भी बहुत सारे प्रश्न आते हैं, एक से दो प्रश्न तो आपको देखने में मिल ही जाएंगे, लेकिन एवरेज अगर हम बात करें तो एक प्रश्न इससे रहता है जो नॉर्मल कैलकुलेशन से होता है। टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से अगर बात करें, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस बोले तो समय, दूरी और चाल, इससे एक प्रश्न। कंपाउंड इंटरेस्ट, इंस्टॉलमेंट और सिंपल इंटरेस्ट मिला के C I S I and इंस्टॉलमेंट, इंस्टॉलमेंट से एक आध प्रश्न आ जाता है, अदरवाइज कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट से एक प्रश्न मान लो आपका आता है। और ज्योमेट्री में जो मैंने प्रश्न बताया उसमें मोस्टली वो कोशिश करते हैं या तो ट्रायंगल से मैक्सिमम क्वेश्चन रहेंगे या सर्कल से, मतलब दो दो तीन तीन प्रश्न ऐसे रहते हैं। और मेंसुरेशन से कभी कभार एक पूछ लिया तो पूछ लिया, नहीं तो मेंसुरेशन से कम प्रश्न आते हैं। प्री देखो डीआई से आपके तीन तरह के प्रश्न आते हैं। पहले प्रश्न आपने देखा होगा, डीआई से टोटल चार प्रश्न आते हैं। चार प्रश्न में टाइप होती है, पहला पाई चार्ट जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, दूसरा होता है इसका बार ग्राफ, ऐसे लाइन जो होती है, और तीसरा होता है हिस्टोग्राम जो ऐसे करके होता है। तीन टाइप। और पहले क्या होता था कि डीआई एक आ जाती थी, उसी पे बेस्ड पांचों प्रश्न या चारों प्रश्न आ जाते थे, अभी अलग अलग आते हैं। जैसे पहला प्रश्न पढ़िए, कहा गया निम्नांकित पाई चार्टों का अध्ययन करें, उसके बाद दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। ये दिया गया है कि टोटल 1200 स्टूडेंट अपीयर होते हैं किसी परीक्षा में और उसमें से 900 पास होते हैं। अपीयर होने वालों में ए से कितने अपीयर होते हैं, ई से, डी से, सी से, बी से कितने अपीयर होते हैं ये दिया गया, और कितने पास होते हैं ये दिया गया, ठीक है। जैसे 900 में से कितने परसेंट कहाँ से पास होते हैं ये दिया गया। कहा गया किस संस्थान का उस संस्थान से परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों की तुलना में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों का प्रतिशत दूसरा सर्वोच्च है। यानी कि कौन, जैसे ए से कितने अपीयर हुए और ए से पास हुए, तो कुछ परसेंटेज आएगा कि ए के कितने परसेंट स्टूडेंट पास हुए, ऐसे बी के, ऐसे सी के, ऐसे डी के। अब उसमें पूछा गया सबसे second highest, second highest passing percentage किस इंस्टीट्यूट का है, ये पूछा गया है, ठीक है। तो चलो कैलकुलेट करते हैं। देखो आपको पहले देखना है कि ऑप्शन में कौन कौन सा दिया गया, सी ई डी बी, तो हमें ए से कोई मतलब नहीं है, सी ई डी बी पे ऑपरेट करना है, ठीक है। अब देखो आपको कैलकुलेट किस आधार पे करना है। देखो ई से उनतालीस पर उनतालीस डिग्री जो स्टूडेंट्स का शेयर है वो ई का है। आपको पता है टोटल होता है 360 डिग्री, और 360 डिग्री आपको दिया गया 1200, 360 डिग्री बराबर 1200, तो आप कह सकते हैं कि 36 डिग्री कितना हो जाएगा 120, 36 डिग्री 120, या आप कह सकते हैं 6 डिग्री बराबर 20 हो जाएगा। 6 डिग्री अगर 20 हो गया तो उनतालीस डिग्री यानी इसका साढ़े छः गुना, यानी कि 130 स्टूडेंट इधर से देते हैं। बोलो क्लियर है। अगर मैं डी से बात करूं, आपको पता है 6 डिग्री बराबर 20, तो हम कह सकते हैं 3 डिग्री बराबर 10, तो इसका 35 गुना यानी साढ़े तीन सौ स्टूडेंट डी से देते हैं। ऐसे सी से बात करें तो 6 डिग्री बराबर 20, तो 300 स्टूडेंट्स यहाँ से देते हैं। और बी से बात करें तो चौवन डिग्री, आपको पता है कि 18 डिग्री बराबर 60, चौवन डिग्री बराबर 180 स्टूडेंट यहाँ से अपेयर होते हैं। यहाँ से निकाल लेना 3 डिग्री बराबर 10 स्टूडेंट, तो ऐसे। अब ये सब स्टूडेंट्स का आ गया कि कितने कितने स्टूडेंट्स किस स्कूल से देते हैं एग्जाम। अब यहाँ पे पता है आपको पास होने वालों में 900 का 9% ई से पास होते हैं, यानी इक्यासी स्टूडेंट ई से पास हो रहे हैं। डी से 28%, 900 का 28% कितना हो जाएगा दो सौ बावन।
नौ सौ का तीस परसेंट कितना हो जाएगा? दो सौ सत्तर। नौ सौ का अट्ठारह परसेंट कितना हो जाएगा? एक सौ बासठ। तो ये आपके स्टूडेंट्स हो गए जो पास हो रहे हैं। अब देखो मैक्सिमम परसेंटेज पूछा गया। आप देखो अगर मैं इसका कैलकुलेट करूं, अट्ठारह सौ में से बी से, बी से दे रहे हैं अट्ठारह सौ, पास हो रहे हैं एक सौ बासठ, यानी बी से कितना पास हो रहे हैं? नब्बे परसेंट। यहाँ पे लिख दो बी से नब्बे परसेंट। अगर मैं बात करूँ किसकी, अगर मैं बात करूँ डी की, तो डी से दे रहे हैं साढ़े तीन सौ, पास हो रहे हैं दो सौ बावन, निकाल लो नौ सौ नब्बे परसेंट है नहीं, आप कहेंगे दो सौ बावन बटे साढ़े तीन सौ गुणे सौ, तो पचास दूना सौ, पचास सत्ते, सात से काटोगे छत्तीस दूना बहत्तर, बहत्तर परसेंट डी से पास हो रहे हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ सी से, सी सॉरी ई से, ई से आपको पता है एक सौ तीस देते हैं, इक्यासी पास होते हैं, इन तेरह सत्ते इक्यानवे, सत्तर परसेंट से भी कम है। अगर मैं बात करूँ सी, सी से, सी से तीन सौ देते हैं, दो सौ सत्तर, यानी नब्बे परसेंट ये है। अब आपने देखा नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट दो में आ गया, तो सेकंड हाईएस्ट कौन सा हो जाएगा? डी से। देखो बी के भी नब्बे परसेंट स्टूडेंट पास हो गए और सी के भी नब्बे परसेंट पास हो गए, तो सेकंड हाईएस्ट किसका है? डी का। सेकंड हाईएस्ट किसका है? डी का। तो डी के second highest number of students pass होते हैं। बोलो क्लियर है? आपको चार डी आई के क्वेश्चंस में से मैंने इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करा है कि क्वेश्चंस ऐसे आ जाएं कि मिक्स ना हो। अब दो डी आई लगातार मैंने डाल दिया, हालांकि नहीं डालना चाहिए। कहा गया निम्नलिखित पाई चार्टों का अध्ययन करें। यहाँ पे पाई चार्ट तो है नहीं, यहाँ पे है बार ग्राफ, तो बार ग्राफ का ओ सॉरी हिस्टोग्राम, इसका अध्ययन करना है और बताना। अगर 2016 से लेकर 20 तक एक्स वाई जेड द्वारा उर्वरकों का उत्पादन दिया गया, ठीक है। एक्स है आपकी ब्लू वाली, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ ब्लू जो है वो एक्स है, ठीक है। येलो जो है, येलो जिसको बोलते हैं, येलो, मैं ये गलत बोलता हूँ, ठीक है, हमेशा ये वाई है, ठीक है। और जो आपका ये कौन सा कलर है, मड कलर लिख लो, मुझे ज़्यादा कलर का आइडिया नहीं है, वो है जेड। अब आपसे कहा गया कि 2017 और 19 में देश वाई द्वारा उर्वरकों का कुल उत्पादन, यानी वायु द्वारा है एलो, ये 2016 की बात हो रही है, ये 17 की बात हो रही है, ये 18 की बात हो रही है, ये 19 की बात हो रही है और ये 20 की बात हो रही है, ठीक है। अलग अलग सालों में अलग अलग कंपनियों का दिया गया है कि कितने मिलियन में प्रोडक्शन करते हैं। कहा गया 2017 और 19 में वाई द्वारा उर्वरकों का कुल उत्पादन, 17 यहाँ पे है, वाई वाला 17 यहाँ पे है और इसका वाई, और 19 में यहाँ पे है उसका वाई, ठीक है। इसका उत्पादन का जो 2016, 18 और 20 में जेड द्वारा उत्पादन का कुल कितना परसेंट। पहले देखो 2017 और 19 में वाई का उत्पादन निकाल लो, तो 265, यहाँ पे आपको अगर आंकड़ा नहीं दिख रहा है तो मैं लिख दे रहा हूँ, तो हो गया 265 वाई द्वारा 2017 में, और 2019 में 285 वाई द्वारा, तो जोड़ोगे तो कितना आएगा छब्बीस अट्ठाईस चौवन एक पचपन, यानी 550 इन्होंने टोटल उत्पादन किया दो सालों में। किसने? जेड देश देश वाई द्वारा। और फिर कहा गया और 2016 में देश एक्स द्वारा उर्वरकों का कुल उत्पादन, 2016 में एक्स द्वारा, 2016 में एक्स द्वारा, यानी यहाँ पे 220 है तो इसमें 220 और जोड़ दो, यानी टोटल हो गया सात सौ सत्तर। कहा गया कि ये कितना प्रतिशत है किसका, सोलह अट्ठारह और बीस में जेड द्वारा, सोलह अट्ठारह और बीस में जेड द्वारा, सोलह में ये है, अट्ठारह में ये है और बीस में ये है। जेड द्वारा पूछा गया तो मड कलर हम देखेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ तीन सौ बीस, अगर आपको नहीं दिख रहा मैं बता दे रहा हूँ, तीन सौ बीस ये हो गया, तीन सौ साठ ये हो गया और इधर आपको मिलेगा चार सौ बीस, ठीक है। तो इन तीनों सालों का कितना प्रतिशत है ये सात सौ सत्तर, तो जोड़ो चार तीन सात तीन दस, दस और ये ग्यारह सौ, यानी ग्यारह सौ टोटल उत्पादन है किसका, जेड द्वारा तीन सालों में, और सात सौ सत्तर उसका कितना परसेंट है पूछा गया, तो आप कहेंगे सात सौ सत्तर बट्टे ग्यारह सौ गुणे सौ, यानी ग्यारह से डिवाइड कर देंगे तो आपका आ जाएगा सत्तर परसेंट। तो थोड़ा कैलकुलेटिव प्रश्न है, यहाँ पे डाटा नहीं दिख रहा था इस वजह से ये लिखना पड़ा, अदरवाइज आप वहाँ पे कैलकुलेटिव प्रश्नों को इसी वजह से मैंने लिया है पेपर में कि आपको वहाँ पे दिक्कत ना हो। बोलो क्लियर है। अगला प्रश्न, एक प्रश्न आपको पता है C I S I and instalment से आता है। इंस्टॉलमेंट आपको बहुत कम मिलेगा प्री में देखने को, मेंस में इसके प्रश्न दिख जाते हैं, तो आपको ज़्यादा इंस्टॉलमेंट के पीछे पागल नहीं होना है। कहा what the difference between interest on five fifty thousand for one year at eight percent per annum compounded half yearly and yearly. देखो आपको कहा गया आठ परसेंट पर वार्षिक है, यानी रेट जो है वो आठ परसेंट प्रति वर्ष लगता है। कहा गया एक बार कंपाउंड इंटरेस्ट ईयरली लगाया जाए, तो एक साल के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट ईयरली की बात करें या सिंपल इंटरेस्ट की बात करें, अगर ईयरली इंप्लीमेंट होता है तो बराबर होता है पहले साल के लिए, लेकिन अगर छमाही लगाएंगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा चार परसेंट, और एक साल में दो छमाही होते हैं तो चार चार परसेंट का दो साल लगेगा। अब देखो आप ऐसा कह सकते हैं कि चार परसेंट जब एक साल में ईयरली इंप्लीमेंट होगा, देखो एक साल में अगर हम बात करें ईयरली इंप्लीमेंट हो रहा है तो हम उसको जब पहले साल के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट बराबर है तो हम कह सकते हैं कि दो छमाही सिंपल इंटरेस्ट लग रहा है। यानी अगर आपको कहा जाए कि दो साल में देखो अगर ईयरली लगेगा तो सिंपल इंटरेस्ट आएगा, यानी आपसे जब ईयरली की बात कर रहा है, वार्षिक बात कर रहा है, तो आप समझ लो कि सिंपल इंटरेस्ट लग रहा है, और जब हाफ ईयरली लगा रहा है और कंपाउंड इंटरेस्ट लगा रहा है तो कंपाउंड इंटरेस्ट। तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि एक साल के लिए जो कंपाउंड इंटरेस्ट है जब ईयरली इंप्लीमेंट हो रहा है तो सिंपल इंटरेस्ट हो गया, और जब एक ईयर के लिए हाफ ईयरली वो आ रहा है तो ये कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया। अब एक साल में दो छमाही होते हैं तो हम कह सकते हैं दो टेन्योर के लिए, यानी कि दो वर्षों के लिए रेट ऑफ फोर परसेंट पे, दो टेन्योर के लिए रेट ऑफ फोर परसेंट पे कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस पूछा है। और दो सालों के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस जो होता है उसका फॉर्मूला लिख लो, P into R by hundred का होल स्क्वायर होता है, जहाँ पे पी प्रिंसिपल are rate ये होता है। तो प्रिंसिपल कितना दिया गया है पचास हज़ार और रेट कितना है, आपने कहा ईयरली, ईयरली तो हम यहाँ करेंगे नहीं क्योंकि हम दो अब दो साल बात कर रहे हैं तो छमाही को अगर हम एक साल मान रहे हैं तो दो टेन्योर हो रहा है, यानी कि दो एन बराबर जो आर है वो आधी हो जाएगी। जब पूरे साल के लिए आठ परसेंट है तो छमाही के लिए चार परसेंट, यानी आर बराबर चार, तो चार बटे सौ के पावर दो, चार बटे सौ को लिख लो एक बटे पच्चीस के पावर दो, एक बटे पच्चीस का होल स्क्वायर यानी एक बटे छः सौ पच्चीस। आप काट पीट लो, ये पच्चीस से कटेगा, ये दो हो जाएगा, दो हज़ार, दो हज़ार को पच्चीस से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस अट्ठे दो सौ यानी अस्सी रुपये। समझ आ गया? तो आपको एग्जाम में क्या काम करना है, सीधे रेट को आधा करना है, ये फॉर्मूले पे पुट कर देना है, फॉर्मूला नहीं लिखना है, सीधे लिखना है पचास हज़ार गुणे एक बटे छः सौ पच्चीस, सॉल्व कर लेना है। बोलो क्लियर हो गया सबको? तो आपका उत्तर कौन सा है? आपका उत्तर आ गया, कौन सा उत्तर है? आपका उत्तर आ गया अस्सी रुपये, अस्सी रुपये। समझ आ गया सबको? चलो बहुत बढ़िया, अस्सी रुपये, ठीक है। चलो ट्रिगो में कैसे प्रश्न आते हैं वो देख लेते हैं। ट्रिगो में आपके कुछ इस तरह से प्रश्न देखने को मिलते हैं। Three tan theta is equal to two root three sine theta. आपको यहाँ पे ये कुछ नहीं है, theta lies between zero degree ninety degree, तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब देखो थ्री टेन थीटा बराबर दो रूट थ्री साइन थीटा, देखो थ्री इंटू टेन थीटा, आप वैल्यू पुट करके भी कर सकते हो। टेन थीटा आपको पता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा होता है, three sine theta by cos theta लिखा हुआ है, ये बराबर हो जाएगा two root three sine theta. Sine theta sine theta cut गया, ये कटेगा आपका, तो यहाँ से आप कह सकते हैं रूट थ्री इसमें डिवाइड करेगा तो ये रूट थ्री दे देगा, यानी आपका कॉस थीटा अगर उधर ले जाए तो कॉस थीटा बराबर रूट थ्री बाई टू हो जाएगा। और cos theta root three by two कब होता है, जब theta is equal to thirty degree, तो थीटा आ गया यहाँ से थर्टी डिग्री, ठीक है। अब थीटा थर्टी आ गया तो कॉसेक स्क्वायर टू थीटा यानी cosec square sixty, cosec sixty की वैल्यू होती है टू बाई रूट थ्री, तो उसका स्क्वायर चार बटे तीन हो जाएगा, plus cot square sixty, cot sixty की वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री, तो उसका स्क्वायर एक बटे तीन हो जाएगा। साइन स्क्वायर थर्टी यानी एक बटे चार, टेन स्क्वायर सिक्सटी यानी कि तीन, तो ऊपर लिखा है पाँच बटे तीन, नीचे लिखा है चार तिया बारह एक तेरह बटे चार, यानी चार पंचे बीस बटे उनतालीस आपका उत्तर हो जाएगा। समझ आ गया? बीस बटे उनतालीस आपका उत्तर हो जाएगा। ट्रिगो से कितने प्रश्न आते हैं? दो, तीन, तो तीन मैंने शायद लिए होंगे इसमें। देखो ये दिया गया three cot square forty seven minus sec square forty three minus two times of this one this one this one. देखो मैंने आपको ट्रिगो पढ़ाते हुए बताया भी है कि अगर यहाँ पे ऐसा दिख जाए, देखो three times of cot square forty seven, cot square forty seven को हम, आपको पता होगा कि कॉट फोर्टी सेवन को क्या लिखा जा सकता है, cot ninety minus forty three, cot ninety minus theta होता है टेन थीटा, यानी टेन फोर्टी थ्री हो जाएगा। यानी आपका लिखा हुआ है three times of tan square forty three minus sec square forty three, तो माइनस कॉमन ले लोगे तो बचेगा three sec square forty three minus tan square forty three, और sec square theta minus tan square theta one होता है, तो इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, माइनस टू टाइम्स ऑफ। यहाँ पे देखो टेन स्क्वायर ट्वेंटी थ्री, अब देखो टेन ट्वेंटी थ्री को कॉस में मतलब सिक्सटी सेवन में बदल लो या कॉस सिक्सटी सेवन को ट्वेंटी थ्री के एंगल में बदल लो, तो मैं टेन को बदल दे रहा हूँ। टेन ट्वेंटी थ्री को क्या लिख सकते हैं, tan ninety minus sixty seven, क्या हो जाएगा कॉट सिक्सटी सेवन, यानी लिखा है cot square sixty seven minus cosec square sixty seven. आपको पता है cosec square theta minus cot square theta one होता है, यहाँ पे cot square theta minus cosec square theta जो कि माइनस वन होगा, यानी ये minus two into minus one हो गया। एग्जाम में इतना करना है, ज़्यादा लीपापोती नहीं करनी। दूसरी चीज़ आपको मैंने बताया है कि टेन ए बराबर कॉट बी होता है जब ए प्लस बी बराबर नाइन्टी डिग्री हो। देखो यहाँ पे theta plus sixty one, twenty nine minus theta करोगे तो थीटा थीटा कट जाएगा, सिक्सटी वन और नाइन ट्वेंटी नाइन नाइन्टी हो जाएगा, यानी ये दोनों बराबर है। अब अगर दोनों बराबर हैं, एक प्लस में है निगेटिव में, तो ये दोनों कट गए, यानी नीचे क्या बचा cosec square sixty eight plus theta minus tan square twenty two minus theta, cosec square this one minus tan square twenty two minus theta, twenty two minus theta, यहाँ पे सिक्सटी एट प्लस थीटा लिखना चाहो लिख लो। आपको मैंने ये बताया है, देखो cosec square theta, cosec square sixty eight या कॉसेक सिक्सटी एट प्लस थीटा को देखो क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं सिक्सटी एट प्लस थीटा को ninety minus twenty two minus theta. देखो नाइन्टी में से ट्वेंटी टू घट जाएगा, सिक्सटी एट आ जाएगा, माइनस माइनस थीटा यानी प्लस थीटा। और कॉसेक नाइन्टी माइनस थीटा होता है सेक थीटा, यानी लिखा है sec square twenty two minus theta, sec square twenty two minus theta minus tan square twenty two minus theta. आपको पता है सेक स्क्वायर है माइनस टेन स्क्वायर ए एक होता है, तो जब दोनों का एंगल बराबर हो जाएगा तो इसकी वैल्यू एक हो गई, और ऊपर कितना है माइनस तीन प्लस दो यानी माइनस एक, तो माइनस एक बटे एक यानी कि आपका उत्तर माइनस एक। ये सब लिखने की कोई ज़रूरत नहीं थी आपको, आपको बस एक लाइन में उत्तर मार्क कर देना था। बोलो क्लियर हो गया। अब अगर आपको ये नहीं समझ आ रहा है इसका मतलब आपने ट्रिगो की स्टार बैच की क्लासेज नहीं करी हैं, ठीक है, या बेसिक आपका नहीं क्लियर है, ठीक है, तो बेसिक क्लियर होना चाहिए तभी आपको समझ में आएगा। बोलो क्लियर है। और मैंने इस वजह से कैलकुलेटिव प्रश्न लिए हैं ताकि आपको ऐसे हैदास ना जाओ आप कि अरे ये क्या हो गया। कहा गया ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है, कहा गया सात वस्तुओं का विक्रय मूल्य आठ वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, लाभ प्रतिशत। अब ऐसे प्रश्न भी आएंगे जो आपका टाइम सेव करेंगे, तो मैंने इस वजह से इजी प्रश्न भी डाल दिया। सात वस्तुओं का विक्रय मूल्य यानी सात टाइम्स ऑफ सेलिंग प्राइस आठ वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर यानी आठ वस्तु का क्रय मूल्य। अब आपसे लाभ प्रतिशत की बात की, जब ऐसा प्रश्न है तो आप मान लिया करो कि सेलिंग प्राइस सीपी के साथ जो लिखा है वो है और कॉस्ट प्राइस जो इसके साथ लिखा है एसपी के साथ ये है। यानी हमने कॉस्ट प्राइस कह दिया सात है, सेलिंग प्राइस आठ है, यानी सात में खरीदी गई वस्तु आठ की बिकती है। प्रॉफिट कितने का होता है एक का, कितने पे कॉस्ट प्राइस कितना है सात, तो अगर प्रतिशत निकालना है तो एक बटे सात और एक बटे सात भिन्न में प्रतिशत के बराबर होता है चौदह सही दो बटे सात या चौदह दशमलव तीन प्रतिशत। तो आपका उत्तर कौन सा हो जाएगा बी। अब ऐसे प्रश्न आएंगे वो आपको देखते ही पता चल जाना चाहिए कि भैया इसमें कुछ तो झोल है, तुरंत करके आपका उत्तर आ जाना चाहिए। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है। चलो बहुत सुंदर, अगले प्रश्न पे आ जाए। समझ आया ना क्या करना है आपको? आपको सीधे सीधे कर देना है कि भैया अगर ऐसा प्रश्न आया है तो वो प्रश्न दो सेकंड में होना चाहिए। प्रश्न इस तरह से भी आता है बार वाले। देखो आपको दिया गया zero point four six bar seven two three bar this one this one this. देखो आपको पता है इसको अगर फ्रैक्शन में चेंज करना है तो जितने अंक पे दशमलव नहीं है, जितने अंक पे पहले बार है वो देखो कितने पे, एक पे तो उतना नौ लिख देंगे, जितने बार नहीं उतना जीरो यानी नब्बे। और आपको पता है जिस पे बार नहीं होता उसको घटाते हैं ओरिजिनल संख्या में से, यानी छियालीस में से चार घटा दो बयालीस। ऐसे इधर करोगे, दो अंकों पे बार है दो बार नौ, एक पे बार नहीं है एक, सात सौ तेईस में से जिस पे बार नहीं घटाए देंगे सात घटेगा सात सौ सोलह आ जाएगा माइनस, ऐसे इधर बचेगा उनतालीस बटे नब्बे, यानी उनतालीस में से तीन घट जाएगा, ये छत्तीस बटे नब्बे आएगा इधर, और गुड़े ये सात बटे नौ हो जाएगा। देखो नौ से छत्तीस कट के चार हो गया, यानी ये अट्ठाईस बटे नब्बे है, इधर बयालीस बटे नब्बे, यानी चौदह बटे नब्बे घट जुड़ेगा सात सौ सोलह बटे नौ सौ नब्बे में, यानी सात सौ सोलह बटे नौ सौ नब्बे प्लस बयालीस में से अट्ठाईस घटेगा चौदह बटे नब्बे आएगा। चौदह बटे नब्बे को नौ सौ निन्यानवे हर बनाने के लिए, नौ सौ नब्बे हर बनाने के लिए ग्यारह से गुणा करेंगे तो ग्यारह गुणे चौदह एक सौ चौवन बटे नौ सौ नब्बे हो जाएगा हर बराबर। जोड़ोगे सात एक आठ यानी आठ सौ सत्तर बटे नौ सौ नब्बे, ये कटा ये कटा, जितने नौ आए हैं उतने पे बार होगा, यानी एट सेवन पे बार होगा, तो जीरो पॉइंट एट सेवन बार आपका उत्तर हो गया। बोलो क्लियर है सबका? अगले प्रश्न पे आए। अगला प्रश्न देखना, ये किसका है? एवरेज का। कहा गया in an examination average marks of a student per paper was 71, if he would have obtained 35 more marks in science, 11 more marks in history, 4 more marks in computer science, his average marks per subject has been 76। आपसे कहा गया कितने सब्जेक्ट थे। देखो आपको पता है कि उसने, आपसे कहा गया कि उसके औसत मार्क इकहत्तर थे, हो कितने जाते हैं छिहत्तर, यानी पाँच की वृद्धि हो जाती एवरेज में। एवरेज में वृद्धि मतलब पर सब्जेक्ट। अब आपसे कहा गया विज्ञान, इसके लिए आपको क्या करना पड़ता, विज्ञान में उसे पैंतीस नंबर ज़्यादा दिलवाना पड़ता, इतिहास में ग्यारह नंबर और कंप्यूटर साइंस में चार नंबर, यानी टोटल उसे कितने नंबर दिलवाने पड़ते, पैंतीस, ग्यारह और चार, यानी पचास नंबर ज़्यादा दिलवाने पड़ते। पचास जब ओवरऑल में ज़्यादा होते तो एवरेज में पाँच बढ़ता, यानी कि टोटल पचास बढ़ता तो एवरेज में पाँच बढ़ता। तो सब्जेक्ट अगर टोटल पचास टॉफियाँ और सब हर व्यक्ति को पाँच पाँच टॉफी मिलती है तो कितने व्यक्ति होंगे, दस, तो आपके सब्जेक्ट कितने हो जाएंगे, दस। नॉर्मल सा प्रश्न था। अलजेब्रा का प्रश्न है, कहा गया two x minus y is equal to two, x y is equal to three by two, तो आपको वैल्यू फाइंड करनी है x cube minus y cube by eight. देखो ऐसे प्रश्न जब आएंगे तो आपको क्या काम करना है, आपको सीधे सीधे खुश हो जाना है, पहला काम तो खुश होना है। देखो x cube minus y cube by eight की वैल्यू पूछी गई, यानी आपके पास x minus y by two होना चाहिए, तब उसका क्यूब, देखो इसका क्यूब हो जाएगा, इसका क्यूब हो जाएगा, ठीक है। अब देखो आप अगर यहाँ पे दो से डिवाइड कर दो तो ये आपको मिल जाएगा x minus y by two बराबर एक। अगर इसका क्यूब कर दोगे तो आपको मिलेगा ए माइनस बी का होल क्यूब, यानी a cube minus b cube minus three a b into a minus b, यानी कि x minus y by two यानी आठ, ये बराबर कितना मिलेगा वन का क्यूब वन। आपको दिया गया एक्स वाई बराबर तीन बटे दो, तो इसको इधर ट्रांसफर कर दो, यानी ये हो गया plus three by two x y.
एक्स वाई की वैल्यू तीन बटे दो है तो तीन बटे दो एक्स वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नौ बटे चार, यानी एक प्लस नौ बटे चार उत्तर आपका कितना हो जाएगा, तेरह बटे चार। कितना हो जाएगा, तेरह बटे चार आपका उत्तर हो जाएगा। कहा कि जी एक ऐसे त्रिभुज एबीसी का केंद्रक है जिसकी भुजाएं पैंतीस, बारह और सैंतीस है, बीजी की लंबाई ज्ञात करो। ऐसे प्रश्न आएंगे कि आप चुटकियों में कर देंगे। देखो, और सारे टाइप के प्रश्न मैं मिक्स करूंगा, कैलकुलेटिव, टफ और एक। देखो आपको दिया गया ए सी बराबर सैंतीस है, तो आपको पता है पैंतीस, बारह और सैंतीस ट्रिपलेट बनाते हैं तो ये तुरंत समझ में आ जाना चाहिए कि ये सैंतीस है, ये पैंतीस है, ये बारह, यानी हाइपोटेन्यूज सैंतीस हो। आपसे कहा गया बी जी की लंबाई पूछी गई, ये बी है। देखो यहाँ से इस पर परपेंडिकुलर ड्रा कर दो, बहुत सारी मिड पॉइंट से होते हुए, यानी इसके मिड पॉइंट को मिला दो। आपको पता है कि अगर यहाँ से जो राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसकी जो ये मीडियन होती है कर्ण वाली, वो क्या होती है, विकर्ण की आधी होती है, यानी ये हो गया अट्ठा सैंतीस बटे दो, यानी सत्रह पॉइंट पाँच, कितना हो गया, ओ अठारह पॉइंट पाँच हो गया। और आपको पता है अगर जी सेंट्रॉयड है, यानी जी यहाँ कहीं पे लाई करे, यानी जी मान लो सेंट्रॉयड है, जी यहाँ पे लाई कर रहा है, तो जो जी होता है वो इस मीडियन को यानी बी एम को दो अनुपात एक के अनुपात में डिवाइड करता है। यानी अगर बी जी की लंबाई पूछी जाएगी तो ये दो तिहाई होगा किसका, बी एम का। बी एम पूरा कितना है, अट्ठारह पॉइंट पाँच, तो उसका दो तिहाई यानी अट्ठारह पॉइंट पाँच गुणे दो बटे तीन, यानी सैंतीस बटे तीन, और सैंतीस बटे तीन कितना हो जाएगा, बारह पॉइंट तीन, यानी बारह तिया छत्तीस, बारह पॉइंट तीन के करीब आपका उत्तर हो जाएगा। बोलो क्लियर है? तो आपको ये याद। Covered a distance of 240 kilometre at a certain speed, had his speed been 8 kilometre per hour less. मतलब समझ रहे हो कि यानी 240 वो किसी गति से तय करता है और उसके बाद कहा जाता है कि अगर उसकी चाल, अगर उसकी चाल क्या हो जाती, अगर उसकी चाल 8 किलोमीटर कम होती तो उसे एक घंटे ज़्यादा का समय लगता, उसे एक घंटे ज़्यादा का समय लगता। अब कहा गया कि अगर ओरिजिनल स्पीड से, ओरिजिनल जो स्पीड है उससे उसे 480 किलोमीटर ट्रेवल करना हो तो उसे कितना टाइम लगेगा। नॉर्मल सा प्रश्न। देखो आपको दिया गया टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से एक प्रश्न आपके एग्जाम में आता है। अगर मैं मानूं कि भैया पहले चाल x थी तो अभी x minus eight हो गई, यानी अभी अगर एक घंटे ज़्यादा लगता है यानी अभी वाला समय हो जाएगा दो सौ चालीस बटे एक्स माइनस एट। पहले वाला समय था दो सौ चालीस बटे एक्स और जो ये अभी चाल समय है वो पहले वाले समय से एक घंटे ज़्यादा। अब आपसे पूछा क्या गया है, अब क्या पूछा गया, आपसे पूछा गया 480 किलोमीटर को दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, यानी आपसे 480 बटे एक्स की वैल्यू पूछी गई। देखो अगर मैं थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करने जाऊं तो आपको मिलेगा यहाँ 240 एक्स, यहाँ पे 240 एक्स माइनस दो सौ चालीस गुणे आठ, यानी आपका लास्ट में बचेगा 240 इंटू आठ और बटे x into x minus eight बराबर एक, यानी इसको इधर कर देंगे तो x into x minus eight मिल जाएगा। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है। अब देखो अगर दो सौ एक बार बताओ, यहाँ पे अगर मैं बीस चालीस छठ, हाँ देखो अब मैं दो सौ चालीस इंटू आठ को थोड़ा सा टुकड़ों में तोड़ता हूँ, इसको चालीस लिख लेता हूँ, इसका छः निकाल के आठ में गुणा कर देता हूँ, यानी अड़तालीस गुणे चालीस लिख देता हूँ। देखो यहाँ से चालीस गुणे छः लिखा और चालीस गुणे छः गुणे आठ यानी चालीस गुणे अड़तालीस, हमने चालीस गुणे अड़तालीस को अड़तालीस गुणे चालीस लिख लिया और अड़तालीस गुणे चालीस को लिख सकते हैं फोर्टी एट माइनस एट। अब दोनों साइड की तुलना कर दो, देखो तुलना करने पे आपको मिलेगा x बराबर फोर्टी एट, यानी चाल आ गई फोर्टी एट। और उसी चाल से आपसे कहा गया चार सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी ट्रेवल करनी है तो कितने घंटे लगेंगे, आपका उत्तर हो जाएगा दस घंटे। कितनी भी ट्रिक पढ़ लो, अगर आपका दिमाग यहाँ पे काम कर गया तो सबकी ट्रिक की बाप ट्रिक आपको मिल जाएगी। बोलो क्लियर है? अगला प्रश्न ले लो। कहा गया एक व्यक्ति है, आपको मैंने बताया प्रॉफिट एंड लॉस के कितने प्रश्न आएंगे, दो। कहा गया एक व्यक्ति एक वस्तु को क्रय मूल्य से आठ छत्तीस परसेंट अधिक अंकित करता है, अंकित मूल्य पर तीस परसेंट की छूट, लाभ प्रतिशत। सीधे सीधे सौ माना करो, सौ से छत्तीस परसेंट बढ़ाता है एक सौ छत्तीस कर देता है, तीस परसेंट की छूट, छत्तीस परसेंट की छूट यानी सत्तर परसेंट पे बेचता है। तेरह दस एक सौ छत्तीस का दस परसेंट तेरह दशमलव छः, उसका सात गुना करना है तो तेरह सतह इक्यानबे और चार दशमलव दो जोड़ देंगे यानी पंचानवे दशमलव दो में बेचता है। सौ वाली वस्तु अगर पंचानवे दशमलव दो में बिक रही है तो चार दशमलव आठ की कमी यानी फोर पॉइंट एट परसेंट लॉस। एक लाइन का प्रश्न रहेगा, फटाक करके टिक मार देना है। डीआई के मैंने आपको बताया चार प्रश्न आते हैं, दो करवा दिए, दूसरा देखो वही वाला एक्स वाई जेड, तीन कंपनियां हैं और उनका अलग अलग साल सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस। इसमें अगर आपको डेटा नहीं दिखेगा तो मैं बोल दूंगा जहाँ पे। अगर दो हज़ार सत्रह में देश एक्स, दो हज़ार सत्रह में एक्स यानी ये वाला, ठीक है, दो हज़ार बीस में वाई, दो हज़ार बीस में वाई यानी ये वाला, ठीक है, का कुल उत्पादन दो हज़ार उन्नीस में जेड देश जेड द्वारा उर्वरकों के उत्पादन में की तुलना में कितना है, यानी दो हज़ार उन्नीस में जेड की तुलना में कितना, यानी इन दोनों का योग यानी दो हज़ार सत्रह में एक्स यानी दो सौ छत्तीस प्लस दो हज़ार बीस में वाई यानी कि तीन सौ चौंतीस, इसका अनुपात निकालना है किससे, दो हज़ार उन्नीस में जेड यानी तीन सौ अस्सी से। छत्तीस चौंतीस सत्तर, ये पाँच सौ सत्तर हो गया बटे तीन सौ अस्सी यानी सत्तावन बटे अड़तीस, उन्नीस से कटेगा दो, उन्नीस से कटेगा तीन। तो डीआई मतलब कठिन नहीं होता, डीआई मतलब दिमाग होता है, दिमाग लगा दोगे आपका उत्तर आ जाएगा। बोलो क्लियर? कोई मुझसे कह रहा था कि टाइम एंड वर्क के प्रश्न कठिन आते हैं, तो देख लेते हैं उसके भी प्रश्न, एक प्रश्न आना ही है आपके एग्जाम में। ए बी मिलके छब्बीस सही दो बटे तीन, इसको तुरंत तुरंत छब्बीस तीन अठहत्तर दो अस्सी बटे तीन दिन में लिख लिया करो। ए और बी जब मिलते हैं तो अस्सी बटे तीन दिन में करते हैं कोई काम, ठीक है। बी और सी मिलके अड़तालीस दिन में कर देते हैं, बी और सी मिलके अड़तालीस दिन में पूरा कर लेते हैं, और ए और सी मिलके तीस दिन में करते हैं। सीधा सीधा लिखते रहो, कहा गया ए अकेले कितने दिन में साठ परसेंट कर लेगा। देखो अस्सी अड़तालीस बटे तीन और तीस कैल्शियम लेके चार सौ अस्सी ले लो, वैसे 240 भी ले सकते हो, मान लो टोटल वर्क 240 है, तो बी और ए अस्सी बटे तीन दिन में 240 यानी एक दिन में 9, 48 दिन में 240 एक दिन में 5, 30 दिन में 240 एक दिन में 8। दोनों जोड़ोगे मतलब तीनों इक्वेशंस को जोड़ोगे तो A plus A B plus B C plus C यानी टू ए बी सी बराबर आ जाएगा नौ पाँच चौदह आठ बाईस, यानी हम कह सकते हैं A plus B plus C बराबर ग्यारह आ जाएगा, यानी A plus B plus C मिलके एक दिन में ग्यारह यूनिट करते हैं। अब आपसे ए को काम करवा, ए से काम करवाना है, ए निकालने के लिए इसमें बी प्लस सी रखना पड़ेगा, बी प्लस सी पाँच है तो ए बराबर हो जाएगा छः, ए एक दिन में करता है छः, उसे करना है पूरे काम का चालीस परसेंट भाग, 240 का चालीस साठ परसेंट भाग, 240 का साठ परसेंट कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस यूनिट काम लेना है, एक दिन में कर रहा है छः, तो टाइम लगेगा एक सौ चौवालीस बटे छः यानी कि चौबीस दिन। दस सेकंड का प्रश्न है। अगले प्रश्न को देख लो, कहा कि ए अपनी आय के 35% की बचत करता है, यानी ए की कुछ इनकम होगी, उसमें कुछ एक्सपेंडिचर होगा, कुछ होगी सेविंग। कहा गया अगर ए सौ रुपये कमाता है तो पैंतीस परसेंट बचाता है, यानी पैंतीस सेव करता है, यानी एक्सपेंडिचर उसका पैंसठ का। कहा गया आय में बीस पॉइंट एक परसेंट की वृद्धि होती है, यानी आय हो गई एक सौ बीस पॉइंट एक, व्यय में बीस परसेंट की वृद्धि होती है, यानी पैंसठ से बीस परसेंट तेरह बढ़ के अठहत्तर हो जाता है। तो आपसे कहा गया बचत में बचत में कितने की कमी या वृद्धि होगी। देखो बचत अब हो गई एक सौ बीस माइनस अठहत्तर यानी बयालीस पॉइंट एक, पैंतीस थी बयालीस पॉइंट एक हो गया, यानी सात बढ़ गई। पैंतीस पे सात का बढ़ना यानी कि सात का बढ़ना यानी कि बीस परसेंट से सात पॉइंट एक का बढ़ना यानी बीस परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा का बढ़ना, यानी बीस पॉइंट तीन परसेंट का इंक्रीमेंट लग गया है, तीस बीस पॉइंट तीन परसेंट का इंक्रीमेंट हो गया। समझ आ गया। सिंप्लीफिकेशन के मैंने कहा था दो प्रश्न आते हैं, आपको सॉल्व करना है। आपको पता है सबसे पहले ऑफ division multiplication addition and subtraction solve करना होता है। यहाँ पे मिक्स मतलब फ्रैक्शंस दी गई हैं तो इसको सिंपल फ्रैक्शन में बदलो। बीस बटे सात पहले तो दे दिया गया बीस बटे सात ऑफ यानी कि गुणे में पाँच चौको बीस एक इक्कीस बटे पाँच, तो इसको पहले सॉल्व करो। तो ऑफ सबसे पहले सॉल्व करते हो, सात तिया इक्कीस, पाँच चौको बीस यानी चार तिया बारह। अब बारह में दो बटे तीन से डिवाइड करना है यानी बारह को तीन बटे दो से गुणा कर दो, यानी ये हो जाएगा अट्ठारह, यानी पहले ब्रैकेट की वैल्यू हो गई अट्ठारह। इसको गुणे करना है पाँच सही एक बटे नौ से यानी कि छियालीस बटे नौ से, उससे पहले डिवाइड का साइन लगा हुआ है। अब इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लो। ये लिखा है तीन दूनी छः दो आठ बटे तीन ऑफ एक बटे दो, आठ बटे तीन ऑफ एक बटे दो मतलब दो चौको यानी चार बटे तीन लिखा। चार बटे तीन में एक बटे चार से डिवाइड करने का मतलब चार बटे तीन में चार से गुणा कर लो, यानी सोलह बटे तीन लिखा हुआ। सोलह बटे तीन में तीन बटे चार से गुणा करना है, यानी यहाँ पे लिख दो सोलह बटे तीन, तीन से तीन कट गया, सोलह से चार कट गया, यानी डिवाइड आपको ओवरऑल चार से करना है। अब आप सबसे पहले क्या करोगे, डिवाइड करोगे। चार से डिवाइड करने का मतलब यहाँ पे गुणे में चार लिख दो, ठीक है। अट्ठारह गुणे छियालीस बटे नौ गुणे चार, नौ से अट्ठारह कटेगा नौ दूनी अट्ठारह, दो से चार कटेगा दो दूनी चार, दो से छियालीस कटेगा तेईस। एक लाइन का प्रश्न था, यानी अगर नहीं था तो आपको नहीं आता, मतलब आपको कैलकुलेशन करना भी नहीं आता, तभी ये प्रश्न कठिन लग सकता, अदरवाइज मेरे भाई ये प्रश्न आपको कठिन नहीं लग सकता। बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर हो गया सबका? चलो बहुत सुंदर।
ट्रिगो से मैंने आपको बताया था तीन प्रश्न आते हैं, मैंने तीन प्रश्न ले लिया, आपको ये दिया गया, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, यानी थीटा की वैल्यू नब्बे से कम रखना है। देखो seven sine square theta plus four cos square theta, अगर मैं फोर साइन स्क्वायर थीटा यहाँ से निकालूं, four cos square theta, four common ले लूँ तो four times of sine square theta plus cos square theta, यानी कि वैल्यू बचेगी फोर प्लस यहाँ पे बचा कितना एक्स्ट्रा में three sine square theta is equal to five. पाँच में से चार घट जाएगा, यहाँ पे एक, सॉरी हमने सही किया, यहाँ पे बचा फोर प्लस ये कितना हो गया फोर साइन स्क्वायर थीटा, हाँ three sine square theta plus one, ठीक है, यहाँ पे बचा वन, ठीक है, यहाँ पे बचा वन, ठीक है। अब यहाँ से three sine square theta one यानी साइन स्क्वायर थीटा हो गया एक बटे तीन, साइन स्क्वायर थीटा हो गया एक बटे तीन, साइन स्क्वायर थीटा कितना हो गया एक बटे तीन, यानी साइन थीटा बराबर कितना हो गया एक बटे रूट तीन, साइन थीटा हो गया एक बटे रूट तीन। अब देखो साइन थीटा अगर एक बटे रूट तीन यानी ये एक है, ये एक, तो ये तीन माइनस एक यानी ये रूट दो हो जाएगा, ये थीटा है। आपसे पूछेगा रूट थ्री सेक थीटा यानी root three into root three by root two plus tan theta, tan theta कितना हो जाएगा एक बटे रूट दो बटे रूट टू कॉट थीटा यानी रूट टू गुणे रूट टू माइनस रूट थ्री कॉस थीटा यानी root three into root two by root three, ये कट गया, ये कट गया। अब देखो यहाँ पे बचा कितना root three into root three यानी चार बटे रूट दो ऊपर बच रहा है और नीचे बच रहा है कितना बच रहा है, ये बच रहा है टू, यहाँ पे रूट टू कॉमन ले लो तो रूट टू माइनस वन बच रहा है, चार बटे रूट दो मतलब दो रूट दो, यानी आपको बच रहा है दो रूट दो बटे root two into root two minus one, root two root two cut गया यानी दो बटे रूट टू माइनस वन। अब रूट टू प्लस वन से गुणा कर दो तो टू टाइम्स आप रूट टू प्लस वन और divided by root two plus one into root two minus one यानी कि एक, तो आपका उत्तर कितना हो जाएगा two times of root two plus one, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। क्या होता था पहले अलजेब्रा के ऐसे प्रश्न पूछते थे जो आप चुटकियों में कर लो। अभी एसएससी ने क्या कहा कि ये थोड़ा कठिन प्रश्न पूछना शुरू करते, तो ये भी SSC CGL मेंस में पूछा उन्होंने आपसे x minus one by two x की वैल्यू पूछ ली। अब आपको क्या काम करना है, आप हर जगह वही नहीं दिमाग लगा पाएंगे ना कि भैया हम अभी कुछ सेट कर लेंगे, कई बार क्या होगा ऐसा सेट करने वाला नहीं देंगे, तो आपको जितना सिंप्लीफाई हो पाए उतना करो, उसके बाद आप दिमाग लगाना बंद कर दो, नॉर्मल गधों की तरह मेहनत करने लग जाओ। यहाँ पे हर बराबर को तो हो जाएगा two x square minus one by two x हो जाएगा, ठीक है। अब आप क्या काम करो, टू एक्स स्क्वायर की यहाँ से वैल्यू निकाल के रख दो, यानी हो गया minus five x minus one और minus one by two x, यानी आपका हो गया माइनस फाइव एक्स, देखो ये हो गया minus five x minus two by two x, minus five x में माइनस टू एक्स से डिवाइड होगा तो माइनस फाइव बाई टू और minus two by two x यानी माइनस वन बाई एक्स, ये हो जाएगा इसकी वैल्यू। अब एक्स की वैल्यू किसी तरह से निकाल के इसमें पुट कर दो। अगर यहाँ पे एक्स सॉल्व करना है तो वो ऐसे तो निकलेगा नहीं, यहाँ पे लगाना पड़ेगा श्रीधराचार्य, जो कि कहता है एक्स बराबर हो जाएगा माइनस बी एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस बी यानी minus five plus minus under root b square यानी पाँच का स्क्वायर पच्चीस minus four a c minus आठ बटे दो, यही हो जाएगा। टू ए यानी कि by minus b plus minus under root four b square minus four a c upon two a, तो टू ए मतलब कि फोर। अब अगर आप यहाँ पे एक्स की एक वैल्यू लेने जाओ तो पॉजिटिव वाली वैल्यू ले लो, यानी minus five plus under root seventeen by four. हर बराबर कर लो तो हर बराबर मतलब हर क्या बराबर करोगे, इसको ऐसे रहने दो। अब आपको वन बाई एक्स की वैल्यू निकाल ले तो वन बाई एक्स यहाँ से कितना हो जाएगा, one by x is equal to हो जाएगा four by four by minus five plus root seventeen. Root seventeen plus five से ऊपर नीचे गुणा कर दो तो रूट सेवेंटीन प्लस फाइव यहाँ पे और रूट सेवेंटीन प्लस फाइव यहाँ पे हो जाएगा हो जाएगा। यहाँ पे बनेगा रूट सेवेंटीन का स्क्वायर सत्रह माइनस पच्चीस यानी कि माइनस आठ, यानी आपका बनेगा four times of five plus root seventeen by कितना, देखो सत्रह का स्क्वायर यानी माइनस आठ, चार से कटा ये दो हो गया। अब आपको निकालना वन बाई एक्स की वैल्यू आपके पास आ गई, तो यहाँ पे आपको निकालना था वो था माइनस पाँच बटे दो माइनस वन बाई एक्स, तो माइनस वन बाई एक्स कितना हो जाएगा plus five plus root seventeen by two. हर बराबर है एक में कर दो यानी minus five plus five plus root seventeen by two, cut गया, आपका उत्तर आया root seventeen by two, root seventeen by two, समझ आ गया, रूट सेवेंटीन बाई टू आपका उत्तर हो गया। बोलो क्लियर है एकदम, बहुत सुंदर। ये चार प्रश्न आते, शायद ये चौथा प्रश्न ही होगा। कहा गया कि निम्नलिखित हिस्टोग्राम में पढ़ना है और उत्तर देना है, आपको दिया गया, हो सकता है कहीं डेटा मिस हो, दिखे ना आपको, हालांकि मुझे दिख रहा है, मैं बता भी दूंगा। आपसे प्रश्न में कहा गया कि जैसे पचास से पचपन के बीच में अट्ठारह व्यक्ति हैं, पचपन से साठ के बीच में पच्चीस व्यक्ति हैं, साठ से पैंसठ, ये वेट वाला है, यानी कितना वेट है और कितने व्यक्ति हैं, ये संख्या सबके ऊपर लिख दी गई। अगर number of persons weighing 55 kg or more but less than 75 kg is what percentage more than number of persons weighing 80 kg or more but less than 100 kg, यानी कि 55 से ज़्यादा और 75 से कम, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक जितने भी व्यक्ति आएंगे, यानी 25, 35, 60 और 40, 100, 108 और एक सौ, एक सौ आठ में बावन जुड़ेगा यानी 160। कहा गया ये कितना ज़्यादा कम है किससे, 80 केजी से ज़्यादा और 100 केजी से कम वाले, नौ तेरह बाईस तीस बावन और अड़तीस, बावन और अड़तीस नब्बे, इससे कितना परसेंट ज़्यादा है कम, नब्बे से एक सौ साठ कितना ज़्यादा है सत्तर, सत्तर नब्बे का कितना परसेंट है, आप कहेंगे सात बटे नौ कितना होता है। देखो सत्तर, अगर नब्बे पे कोई चीज़ सत्तर ज़्यादा है तो प्रतिशत में कितना होगा, आप कहेंगे सात बटे नौ, एक बटे नौ होता है ग्यारह सही एक बटे नौ, तो सात सही सात बटे नौ हो जाएगा सतहत्तर सही सात बटे नौ, नहीं सतहत्तर पॉइंट आठ परसेंट के करीब आपका उत्तर हो जाएगा। समझ आ गया। नंबर सिस्टम के डिविजिबिलिटी वाले प्रश्न तो आते ही आते हैं, साथ में इस तरह के भी प्रश्न पूछे जाते हैं। एसएससी ने लेटेस्ट एग्जाम जो सीजीएल मेंस हुआ था उसमें पूछा, इस तरह से दिया गया और आपसे पूछा गया three power A, five power B, seven power C और इलेवन पावर डी के बराबर A B minus C D निकालना है। देखो जब ऐसा प्रश्न है तो आठ सौ सैंतालीस को आपको पहले टुकड़ों में तोड़ लेना है।
टुकड़ों में तोड़ने के लिए आप अगर इसको काटोगे तो ये सात से कट रहा है, देखो तो ये कटेगा। अब आपको यहाँ पे ये पतला होना चाहिए किससे कट रहा है, देखो सात से काटोगे तो ये बचेगा एक सौ इक्कीस, यानी सात गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह हो जाएगा। ये आपको देखते ही पता चल जाना चाहिए कि तीन सौ पचासी पाँच से कटता है, तो पाँच से काटोगे पाँच, बचेगा कितना सतहत्तर, यानी पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह बचेगा। गुणे छः सौ पचहत्तर, छः सौ पचहत्तर आपको पता है कि आ, किससे कटेगा दो सौ पच्चीस, यानी ये कटेगा पहले तीन से काटो, तो तीन से काटने के बाद दो सौ पच्चीस आ जाएगा, फिर तीन से काट दो पचहत्तर बचेगा, फिर तीन से काटोगे पच्चीस बचेगा, पच्चीस को पाँच गुणे पाँच लिख देंगे गुणे तीन हज़ार पच्चीस को आपको पता है तीन हज़ार पच्चीस को पाँच से काटेंगे तो ये आ जाएगा छः सौ पच्चीस, नहीं छः सौ पाँच, फिर पाँच से काटेंगे एक सौ इक्कीस, फिर ग्यारह और ग्यारह कर देंगे, ये आपका लिखा हुआ है। अब देखो अगर मैं बात करूँ तीन की बात करूँ, तीन के पावर ए है और तीन के पावर यहाँ पे कितना है, देखो एक दो तीन, तीन के पावर तीन है, यानी ए बराबर तीन हो गया, ए बराबर तीन हो गया। अगर मैं पाँच की बात करूँ तो पाँच के पावर बी है इधर एक दो तीन चार पाँच है, यानी कि बी बराबर पाँच हो गया। सी की बात करूँ तो सात के पावर, सात के पावर यहाँ सी है, तो यहाँ पे एक दो, यानी सात के पावर दो बराबर सात के पावर सी, यानी सी बराबर दो हो गया। और ग्यारह की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच, यानी डी बराबर पाँच हो जाएगा। अब आपको जो निकाला था A B minus C D, A B minus C D यानी कि ए गुणे बी यानी कि चार पंचे बीस minus C D, C D यानी कि sorry sorry A B minus C D, A की वैल्यू है तीन और बी की वैल्यू तीन पचे पंद्रह माइनस दस, यानी कि आपका उत्तर पाँच हो जाएगा। ये पाँच उत्तर है। मैंने यहाँ पे ए की वैल्यू जो हमने यहाँ निकाली थी A B minus C D निकालना है, तो ए बी पंद्रह माइनस दस तो कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। बोलो क्लियर है, पाँच हो जाएगा। बोलो क्लियर हो गया, चलो बहुत सुंदर। क्या दिया गया, कहा गया A B and C D are two chords in a circle with centre O, A D is diameter. पहले एक वृत्त बनाओ, देखो ये वृत्त हो गया, ए डी इसका डायमीटर है, ठीक है। ए बी और सी डी दो जीवाएं हैं जो बाहर मिलाने पे, देखो ए बी और सी डी कुछ इस प्रकार से बनाओ कि ये मिल जाए। ये ए मान लो, ये बी मान लो, ये सी सी मान लो, ये डी मान लो, ठीक है। और ये पी पे मिलती है, एकदम सही है, ओ सेंटर मान लो, ठीक है। आपसे कहा गया कौन कौन से कोण दिए गए, आपको ए पी डी दिया गया, ए पी डी ये वाला कोण है, कितना है ए पी डी पच्चीस डिग्री, यानी ये पच्चीस डिग्री हो गया। आपसे डी ए पी जो दिया गया, डी ए पी यानी ये वाला कोण आपको दिया गया उनतालीस डिग्री, ठीक है। आपसे कहा गया कौन सा कोण निकालना है, सी बी डी की वैल्यू निकालनी है, सी बी डी इसको मिला दो, इस कोण, इस कोण की वैल्यू निकालनी है, इस कोण की, एक मिनट, इस कोण की वैल्यू निकालनी है सी बी डी की। अब देखो अगर मैं इसको मिला दूँ, ठीक है, फिर इसको मिला दूँ। अब देखो यहाँ पे मैं मौखिक करूँगा यानी ओरली करूँगा। देखो आपको पता है ये वाला कोण पूरा नब्बे हो जाएगा क्योंकि अर्धवृत्त में बना कोण है, ठीक है, ये नब्बे हो जाएगा। और इसको मिला दो, इसको मिला दो, ठीक है, ये वाला कोण पूरा नब्बे हो गया, ठीक है, पूरा कोण नब्बे डिग्री का हो गया। पूरा अगर ये नब्बे हो गया तो आपको पता चल जाएगा ये वाला भी नब्बे हो जाएगा, ठीक है। अब आप एक बात बताओ कि अगर ये न, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल तो हो गया ना, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया, आपको बस इतना ध्यान रखना है कि ये वाला कोण नब्बे अंश हो जाएगा, ये वाला कोण नब्बे अंश हो जाएगा, ये नब्बे है, ये पच्चीस है, तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा, बाह्य कोण है एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। अब अगर ये एक सौ पंद्रह है तो इसको कितना होना पड़ेगा पूरे कोण को, ये एक सौ पंद्रह कैसे हुआ, क्योंकि ये एक्सटर्नल एंगल है, किसी ट्रायंगल का एक्सटर्नल एंगल जो होता है, देखो ये नब्बे है तो ये नब्बे, ये नब्बे, ये पच्चीस, तो external angle opposite interior angles के बराबर होता है, यानी कि योग के बराबर होता है, यानी ये एक सौ पंद्रह हो, ये एक सौ पंद्रह हो गया तो ये कितना हो जाएगा पैंसठ। पूरे पैंसठ में आप एक चीज़ देखो, इतना कोण उनतालीस डिग्री है तो ये वाला हिस्सा कितना हो जाएगा पैंसठ माइनस उनतालीस यानी छब्बीस डिग्री। और अगर जीवा सी डी द्वारा वृत्त के परिधि, देखो जीवा सी डी द्वारा ही ये कोण बनता है, यानी कि कॉर्ड सी डी अगर वृत्त के परिधि पे यहाँ पे छब्बीस डिग्री का कोण बना रही है तो यही जीवा सी डी यहाँ पे भी कोण बना रही है जो आपसे पूछा गया सी बी डी, उसकी भी वैल्यू छब्बीस डिग्री हो जाएगी। समझ आ गया, छब्बीस डिग्री हो जाएगी। समझ आ गया। अगला प्रश्न देख लो, डिविजिबिलिटी वाला प्रश्न नंबर सिस्टम से है, बहत्तर से डिविजिबल है ये संख्या। बहत्तर से डिविजिबिलिटी का मतलब आठ और नौ दोनों से कटेगी। आप आठ और नौ में सबसे पहले किसकी चेक करोगे, आठ की। पहले संख्या लिख दो, seven five four six two A nine seven B six, ये आठ से कटेगी। कब, जब लास्ट थ्री डिजिट आठ से कटे। अब बी की वैल्यू क्या रखूं ताकि ये सात बी छः कट जाए। अब एक बात बताओ, अगर बी बराबर जीरो रखता हूँ तो आठ अट्ठा चौंसठ छः छाछठ बचेगा, नहीं कटेगा। बी बराबर एक रखूँ तो ये आठ सौ सोलह होगा, आपको पता है सात सौ चौदह तो कटेगा, सात सौ सात सौ बारह तो कटेगा, सात सौ सोलह नहीं कटेगा। बी बराबर दो रख दूँ तो आठ नौ बहत्तर, छः नहीं कटेगा। बी बराबर तीन रख दूँ, आठ नौ बहत्तर और फिर एक सोलह बचेगा, आठ दूनी सोलह, यानी बी की वैल्यू तो हो गई तीन, बी की वैल्यू तीन हो गई। अब आपसे कहा गया कि ये आठ से तो कट गई, बहत्तर से कटना है तो नौ से भी कटना पड़ेगा। नौ से डिविजिबिलिटी का रूल कहता है सम ऑफ डिजिट्स नौ से कटना चाहिए। सम ऑफ डिजिट्स अगर आप देखो तो सात दो नौ कट गया नौ से, नौ कट गया नौ से, ठीक है, छः चार दस पाँच पंद्रह और तीन अट्ठारह कट गया नौ से, ठीक है। अब आपको बचा छः सात तेरह प्लस ए, तेरह प्लस ए को भी नौ से काट देना है। तेरह प्लस ए को अगर नौ से कटना है तो ए बराबर हम पाँच रख सकते हैं, यानी ए की वैल्यू हो गई पाँच और बी की वैल्यू आई है तीन। तो आपको निकालना है अंडर रूट एट ए यानी कि चालीस माइनस फोर बी यानी कि बारह, चालीस माइनस बारह अट्ठाईस हो जाएगा, यानी रूट का अट्ठाईस आपका उत्तर हो गया, रूट का अट्ठाईस आपका उत्तर हो गया। मेरे हिसाब से ये प्रश्न आपको आता होगा, प्रीवियस ईयर का प्रश्न है।
बताओ कैसे करेंगे। देखो x बराबर दिस वन दिया गया, अब x बराबर दिस वन दिया गया, इसको सॉल्व करो अगर तो देखो two plus root three by two आ रहा है, दो से ऊपर नीचे गुणा कर दूं तो कोई फर्क, यानी चार प्लस रूट तीन बटे चार हो जाएगा। आपको पता है चार प्लस रूट तीन, रूट तीन प्लस वन का होल स्क्वायर बनेगा, यानी root three plus one by two इसकी वैल्यू हो जाएगी, और माइनस ऐसे इसकी वैल्यू हो जाएगी root three minus one by two. Same चीज़ उसमें कर लें। एक्स सॉल्व करने के लिए रूट थ्री रूट थ्री कट जाएगा, यानी one plus one by two, यानी कि एक्स की वैल्यू जो आएगी वो वन आ जाएगी। देखो हमने इसको सॉल्व किया तो root three plus one by two आया, इसको सॉल्व किया root three minus one by two, दोनों को सॉल्व किया, ये पूरे एक्स की वैल्यू थी, तो एक्स बराबर आपका हो जाएगा कितना, एक। अब एक्स बराबर एक हो गया तो आपको निकालना था root three minus one upon root three plus one. Root three minus one से आंसर में गुणा करोगे तो इसका स्क्वायर हो जाएगा और नीचे रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, रूट थ्री प्लस वन का स्क्वायर कितना, अभी आपने देखा चार माइनस दो रूट तीन हो जाएगा, और बट्टे में रूट तीन का स्क्वायर तीन माइनस एक दो, दो से कटेगा दो माइनस रूट तीन आ जाएगा। आपको पता है रूट तीन की वैल्यू होती है एक दशमलव सात दो आठ, यानी एक दशमलव सात दो आठ अगर घटाओगे यानी सात तीन के करीब घटाओगे दो से तो जीरो पॉइंट टू सेवन आपका उत्तर हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू सेवन आपका उत्तर हो जाएगा। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आए, बहुत सुंदर। ज्योमेट्री से मैंने आपको बताया था कितने प्रश्न आते हैं, पांच, पांचों प्रश्न आपको दिख जाएंगे। प्रश्न देखो, कहा गया circle is inscribed in triangle P Q R touching Q R P R and P Q. एक सर्कल है जो इसको टच कर रहा है, अंतर अंतरतः क्या बोलते हैं, अंतरा अं, आंतरिक रूप से, ठीक है, पी क्यू आर को टच कर रहा है। पी क्यू क्यू आर को कहाँ पे टच कर रहा है, एस यू और टी पे टच कर रहा है। आपसे दिया गया है कि भैया पी क्यू बराबर जो पी क्यू है वो क्यू आर प्लस पाँच है, यानी क्यू आर अगर पूरा एक्स है तो पी क्यू कितना है, ये एक्स प्लस सॉरी ये अगर एक्स है क्यू आर तो पी क्यू कितना है, एक्स प्लस फाइव है, पी क्यू कितना है, एक्स प्लस फाइव है। और पी ओ जो है वो पी आर प्लस दो है, पी ओ जो है वो पी आर प्लस दो है, पी ओ पी ओ क्या है, हाँ पी क्यू जो है वो पी आर प्लस दो है, यानी कि पी आर की वैल्यू हो गई एक्स प्लस थ्री। यहाँ पे हिंदी में सही कर लेना, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दें, यहाँ पे पी क्यू लिखा हुआ है और यहाँ पे पी क्यू बराबर पी आर प्लस दो, इस तरह से दिया गया। अब आपसे कहा गया कि पी आर की लंबाई निकालो, फिगर बनाने की कोई जरूरत नहीं थी, आपको पता चल गया तीनों भुजाएं x plus five, x plus three और एक्स जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा थ्री एक्स प्लस एट, जो कि दिया गया बत्तीस, यानी थ्री एक्स बराबर चौबीस, यानी एक्स बराबर आठ। अब आपसे पी आर की लंबाई पूछेंगे, पी आर की लंबाई कितनी हो जाएगी, पी आर देखो एक्स प्लस तीन यानी आठ तीन ग्यारह, आठ तीन ग्यारह, समझ आ गया। अगला प्रश्न साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, क्योंकि क्वाड्रिलेटरल से एक आध प्रश्न आ ही जाता है, चाय की चुस्की ले लेके समझा रहा हूँ। आगे A B C D cyclic quadrilateral, अभी हमने साइक्लिक का कॉन्सेप्ट पढ़ा, अगर आपको नहीं कोई दिक्कत है स्टार बैच वाली साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की पचास पचपन मिनट की वीडियो पूरे डिटेल में समझ लेना। A B C D cyclic quadrilateral B C diameter, पहले बी सी डायमीटर ड्रा कर दो, इस तरह से आपका कहीं क्वाड्रिलेटरल बन रहा होगा, ए बी सी डी। आपको क्या दिया गया, बी सी व्यास है, डी बी सी आपको जो कोण दिया गया वो उनतीस डिग्री है, ये वाला कोण उनतीस डिग्री है। आपसे कहा गया बी ए डी की वैल्यू बतानी है। आपको पता है अगर राइट समकोण मतलब बी सी डायमीटर है तो ये समकोण हो जाएगा, ये नब्बे है, ये उनतीस है, तो ये कितना हो जाएगा इकसठ। अब आपको किस कोण की बात, बात बतानी है, बी ए डी। आपको पता है ए और सी सम्मुख कोण है यानी अपोजिट एंगल्स हैं, तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अगर अपोजिट एंगल है दोनों का सम एक सौ अस्सी, एक अगर इकसठ हो गया तो दूसरे को एक सौ उन्नीस डिग्री होना पड़ेगा, एक सौ उन्नीस डिग्री होना ही पड़ेगा। समझ आ गया, बस बात खत्म। तो these were twenty five questions जो आपको मुझे एक्सपेक्टेड सेट में कराने थे। I hope आपको क्वेश्चन का लेबल सब कुछ समझ में आ गया होगा, कैलकुलेशन भी डाली मैंने, इजी क्वेश्चंस भी डाले, एसएससी में पूछे गए ही प्रश्न डाले। तो ऐसे अगर इस वीडियो पे रिस्पांस आपका अच्छा रहा तो मैं और वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। स्टार बैच कंटिन्यू होंगे, please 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 do not keep it asking कि कब आएगी कब आएगी, जब आना होगा तभी आएगी। और दूसरी चीज़ 21 वालों के लिए the most important thing right now is उनको ऐसी चीज़ें प्रोवाइड करी जाए that can enhance their numbers, यानी उनके मार्क्स बढ़ा सकें। आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं। If you are preparing for any exam of 2022 like CGL, CHSL और एनी एग्जाम, तो you have sufficient यानी ample amount of time to prepare for, और ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। But please try to think about अपने ब्रदर्स जो 2021 की प्रिपेयर तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो ज़्यादा सेल्फिश होने की ज़रूरत नहीं है, उनकी भी चीज़ें हैं और मेरी भी लाइफ में तमाम सारी चीज़ें हैं, एग्जाम्स ट्रेनिंग का चल रहा है, ऑफिस में काम चल रहा है, तबीयत भी ख़राब है, तमाम चीज़ें थी। That's why I couldn't make video for star batch. और बाकी मिलते हैं जल्दी अगली क्लास में। Bye bye, take care, all the very best for all upcoming exams. इस वीडियो पे रिस्पांस के बाद ही अगली वीडियो आएगी। आई।